प्रवालोग ते आज मैं रियाक्ट करांगी उस विडियो ते ज़स्द नाम है हरी सिंग नालवा जी दी बायोग्रफी दो तीन रिक्वेस्टे मेरे पास आई नी तो मैंने जब टाइटल नू पढ़ा तो मैंनू लगा ए तरीके का विडियो मैंनू स्प्रेड करना बनदा है क्योंकि टाइटल में लिख्या होया है कि ए भारत के ओ महान योद्धा सी जिस दिवारे कोई नहीं जानदा और सच बताऊं तो मैं जिस सुसाइटी में रहती हूँ यहाँ पर वाकई में हरी सिंग नालवा जी के बारे में कोई नहीं जानता मैं खु बहुत मुश्किल से मैंने ये पंजाबी ट्राइ करके बोली है तो प्लीज एक फालो और इंस्टाग्राम तो बनता है इसके लिए बाकी लेट सी कि कैसा वीडियो होता है कैसी बयोग्रफी है पंजाबी में यह यह पंजाबी अब आप लोग तो समझे गाए होंगे कि आपने जीवन विच बहुत ज्यादा मकाबले की तेने जित्ते भी ने आजी यह सिंगाल करन जा रहे है हरी सिंग नलुआ जीवारे जेना दा जनम 1790 में विच ठाई प्रैल नूं गुजरावडा पकस्तान विच होया सी ते इना दे पिता दा नाम गुर्दयाल सिंग सी ते माता दा नाम बीबी तर्मकार जी सी ते इना दे दादा सरदार बिशन सिंग जी सी जो एमद शा अबदाली ना लड़दे होई शिहीद होगे सी ते जदो 1880 विच एक अंग्रेज जदो दुनिया दे सब तू ज़ादा काम जाब जरनेल ना वारे लिखन लगया ता हरी नरूआ जीदा नाम लिख दे समय ओस्टा सरदा चुप गया सी ते इस दा गरनासी की वेशक किसे जी नजर बेच सकंदर्म एक महान जोदा होवेगा ते किसे जी नजर बेच चंगेज खां पर मेरी नजर बेच हरी सिंग नरूआ जी ही बहद्दर जरनेल होंगे क्योंके ओ तो उस ने दस्या की जे कर अंग्रेज्जा जिनी सैना हरी सिंग नड़ुआ जी दे कोड हूंदी ता हो पूरी दुन्या नूँ जित सक दे सी जदो इना दी उमर 7 साल दी सी ता उस वक्त इना दे पिता गुर्दयाल सिंग जी एस दुन्या नूँ शट के चले गे सी ते ओस्तो वाद इना ने कुछ समा अपने नान के अपनी माता दे नाल रहके गुजारेया ते एस दुरान हरी सिंग नलुआ जी ने पंजाबी फार्सी दे नाल नाल होर कई पाशामा भी सिखियां ते हो कोड़सवारी ते तीरंदा जी भी सिखे ते अगे गल कर दे महाराजा रंजी सिंग जी हर बसंत पंजमी ते एक दरवार करया कर दे सी जिस विच नाजवान कोड़सवारी तीरंदा जी ते हथ्यारां दे जहौर दखाया कर दे सी ते जदों हे 15 साल दे होए ता इनाने भी उत्थे जाके अपने कोड़सवारी दे नाल नाल करपान नूँ इक बखरे तरीके नाल चलाओं दे जहौर दखाये जिस तो बाद महाराजा रंजी सिंग जी ने देख्या कि एक नौजवान बखरे तरीके नाल जहौर दखा रहे है ते उनानों ओ बहुत पसंद आए ते उनाने खोश होके उनानों अपने कोड़ बलाया ते ओस वक्त उनादा नाम सिर्फ हरी सिंग सी ते महाराजा रंजी सिंग जी ने उनानों कोड़ बलाके एक सोने दा कैंठा उना दे गल वेच पाद ता ते अपनी फौज दे वेच उनानों शामल कर लिया ते ओस समय पंजाब ते महाराजा रंजी सिंग जी दा राज सी ते हो अपने सैनिका नों युद शिक्षा देन लेई वेदेशन तो आर्मी यète वलाया कर दे सी ते अज भी पाकिस्तान विच उना फ्रैंच जर्णल से दिया कबना पाईया जान दियाने जो पार्त विच सिंग सैनिका नों शिक्षा देन लेई थे ते महाराजा रंजीस सिंग जी ने सर्फ युद शिक्षा ही नहीं वालके वदेशी पाशामावी अपनी सेना नू उना तो सखवाईया सी ते एक बहुत मशूर किसा है जो तुस्ही साब ने सुने ही होना है ते लुब अकसर है देख देख देख्या है कि शेर दा शिकार नेजजे या वंदूख नाल कीता जाना है वो भी बहुत दूरी बना की। पर कौम दे एज जर्नैल ने अपने गात्रे दी करपान दे नाड उस छेर दा शिकार कर देता ते उस दा जवाड़ा बिचकार तो पाड़ देता सी। जाद के शेर दे जवड़े दा प्रेशर 900 तो लेके 1100 पाउंड पर सकेर इंचुंदा ते इस तो उसी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनना निया बहाँ दे विच किन्नी जान हुएगी। ते उस वक्त महाराजा रंजीस सिंग जी ने इननों अपने गड़दे नाल लाके केहा सी कि तूम मेरा राजा नाल है। ते राजा नाल शेरां दा शिकार करया करदा सी। ते राजे नाल दा महाराजा रंजीस सिंग जी दे मन विच बहुत वदी आक्स बने हुया सी। क्योंके उने भी बिना निज्जे तो ही शेर दा शकार कीता सी ते एस तो वाद उना दा नाम हरी सिंग तो हरी सिंग नलुआ पैगया सी ते जिस्तो वाद इना दी जगीर विच वादा कीता गया ते उना वेलियां विच उस तो सलाना आमदन नौ लख तरननमे हजार पीए सी ते धौनों दास दिये की एज जरनेल उस जगीर दा करदा की सी अदी जगीर दी रखम गुरता अमा ते खर्च कीती जान दी सी ते कालतकत साब ते जो सोने दा गुम्मं सी ओवी एस विचोई बनाए गया सी ते पाई जोगा सिंग जी दा जो पिशावर दे विच गुर्दवारा अवी एस तो ही त्यार कीता गया सी ते जिते गुर्णान्क देव जी ने पत्थर नो रोक के बलीकंदा रिदा हंकार तोड़या सी जिड़ा गुर्दारा तुसी पंजा साब आज देख देओ उस नूवी हरी सिंग नरुआ जी बलों ही तियार कराया गया सी ते एस तो लावा हो निजी तो और ते जगीर बिच्चों अपने होते कोई भी खर्च नहीं करदे सी वालके हो बाकी पैसा अपनी फौज ते खर्च करया करदे सी ते असी सोच भी नी सकते जदो महारा जर्णाजी सिंग जी ने कसूर नुफते गीता सी उस विच इना ने एहम पूमी का नवाई सी ते उस वक्त इना दी उमर सादे पंद्रा साल दी सी ते एस तो उसी अंदाज्जा लगा सकते हैं कि उना दी शास्तर विद्धा केमे दी होवेगी ते एस तो वाद हरी सिंग नलुआ जी ने मुलतान दी लड़ाई लड़ी ते जिस विच वो बहुत ज़दा जखमी होगे सी पर महारा जर्णाजी सिंग जी नो पता लागया सी ते जिस तो वाद उना ने मलतान नो फते कर देता सी ते उते भी फिर सिखां ता राज होया पर जिस तो वाद हरी सिंग नलुआ जी नो शे महने लागय सी ठीक होण लई ते जदों हो कई महने वाद ठीक होगे दरवार विच चाए ता शेरे पंजाब ने जगीर वक्षी ते आंतसा में सरदार हरी सिंग नलुआ जी दी जगीर सिख राज विच सापतों जादा सी जिस तो वाद उना ने बहुत सारे थां जिते ते जतदे जतदे कश्मीर नो भी सिख राज विच रला लिया सो बीबी हर शार्नकौर जी वारे भी तुझी सोने होगेगा सो बीबी शार्नकौर जी दी कटना उस वाख तो इसी जदों महाराज रंजीस सिंग जी ने मिचनी दाला का भते कीता सी ते उत थे एक किला बनाया सी ते जदों उस के ले विच हरी सिंग नलुआ जी अपना दरवार लाके वेठे सी उस वक्त तो थे एक पंडत आया ते उस ने आके बेंती कीती की असी अपने वेठे नू भ्याके लेके आ रहे सी ते रास्ते विच पठाना ने साड़ी डोडी लुट ली है ते उस साड़ी वच्ची नू चोक के लेगे ने ते पठाना ने उस नू मिचनी दे खांदे हवाले कर देता ते सान्नो एवी पता की जदों हो फौजदार किसे बच्ची नू चुक ले जानदा ता हो उस दी एजज़त भी लुट लेंदा ते उस दा कतल भी कर देंदा ते उत्थों कदे भी वच्चे वापस नहीं आउंदे ते हरी सिंग नलुआ जी ने उना नू पुच्चा की किन्ने पठान सी ता उस ने कहा की पंज पठान सी बहुत शास्तर लेगे आयोई सी ते उना ने कहा की थोड़ी भरात विच किन्ने बंदे सी ता उस ने कहा की ती चाली व्यक्ती सी ते हरी सिंग जी ने फिर मुस्करा के कहा की फेर थोड़ी यही हाल होना जेकर थोड़ी ती चाली व्यक्तियां दे हुंदे होए भी थोड़ी कुणों पंज व्यक्ती थोड़ी इज़त नू खोके लेगे फेर ता थोड़ा एही हाल होना ते ओसे वक्त फिर हरी सिंग नड़ुआ जी ने ओस खाँ दे लाके ते कापजा कीता ते ओ बच्ची नू शड़ाया ते जदों ओथो उना नू शड़ा के हरी सिंग नड़ुआ जी दे दरवार विच लेंदा गया अरी सिंग नड़ुआ जी ने उना दे प्रवार नू किया की थोड़ी बच्ची नू सही सलामत ले आनदा है ते होन तुसी अपने कार ले जा सकदे हो ओ एक दुझे दे मूँवाल दे खन लागे सी असल विच बिच दी गाल ए सी की एक देन पठान दे कार विच रहाई आया है ए उस वक्त हुंदा सी ते उस वक्त ही भी बी शर्न कार जीने के हा की सिखा दे जर्नेला मैं तनू आपदा फैंसला सनाओ निया इना नू बोलन दी लोडी नी मैं इना दे नाड जाना ही नी चाओंदी जेडे मेरी एज़दी रख्या ही नी कार सकते तुसी मैंनू पैन कहके लेके आयो ते जदो मन्नो हो चोके लेगे सी ता मैं किसे दी पतनी सी ता मेरी कोई बदनामी नहीं होई पर आज तू मैंनू वीरिया पैन कहके लेके आया पर जे कर किसे ने दवारा डोला लुट लेया तन लोकी एक एन गे कि हरी सिंग नलुए दी पैन नू कोई चोके ले गया मैं नी एना दे नाल जाना चौंदी ते बीबी दे ना मनन ते फिर हरी सिंग जी ने कहा कि तो अनू खंडे वाटे दा अमरत शकना पैना ते फिर उना नू खंडे वाटे दा अमरत शकाया ते उना दा नाम बीबी शर्नी तों बीबी हर शर्न कोर जी पया ते है उस वक्त जम्राओ दे के ले दे विच सी जेकर असी अतिहास बिच थोड़ा पिच्छे देखिये ता अक्सर एक अटनामा बप्रदियां इरहियाने की ब्यातों आउंदे हुए वरात नू लुट्टया जानदा सी ते ओस वक्त वराती एस करके ही ले जानदे सी की जेकर हमला हुए ता हो रक्षा कर सकनू पर अज दे समय असी बद तो बद वरात ले जाना अपनी शान समझ देयां ते जिना विचो जादातार नू बाप सौंदे हुए अपने आपदा ही नी पता रहेंदा ते रक्षा करना ता बहुत दूर दी वाला ते अज भी व्या शादिया हुना ह नी ते एक सर्वाला बनाए जानादा है ते ओनों भी लाड़े वर्गे ही कपड़े भुआ जानदेने पर कदे ए सोचआ की एक क्यों तियार कीता जानना है पास्ट विच इसदा कोई मतलब होगा zombiesा ताहीं इसनू तियार की ता जान दै पर आज जसी सर्फ दखावे ले ही तियार कर दैया असल विच विच व्या वाले लडकेनों कहा जानदा है वर ते लडकीनों कहा जानदा है वाला ते एस तो शावदबानदा है वरवाला ते हिंदू थमानणा ने एक तरीका लब्या सी जदो ऐस तरह वराता लुट लेगा जानदा ही ते ऐस वक्त लड़कीनो दखाया ता जानदा निसी सिद्धा व्याः ही हुन्दा सी ते जद्वू राता जान दिया सी ता उन्हां दे गयना गटा लोटन ली उन्हां दे हमला हुनता सी ते जेकर वर्न मारे जान दा सी ता ऐस ले उन्हां दे ए टरीका लबया सी की ऐस तरांदे accurate पदे पुह系 उदी हम उमर दाई एक लड़का होर त्यार कीता जावे जिसनों ब्रादे पिछे रख्या जान्दा सी ते जे कर कोई कटना बाप पर दी सी ता उस दा व्या उस लड़की नड़कार देता जान्दा सी ते ओ दुझे लड़के नू नाम देता गया सी सरवाला पर यह परमपरा आज सिखां विच भी बहुत पर चल्लेत हो चुकी है पर यह आई कितों सी ए तुसी समझी गए होने है सु अपपा अपनी कहाणी विच अग्गे वादेयां ते गल कर देयां ओस किसे दी जदो एक और तने हरी सिंग नुरुआ जी नू कहा सी कि मैं चौनिया की मेरी कोखतों थोड़े वर गा पुत्तर जनम लवे सु की हो ऐसी ओस वक्त ओस वारे गल कर देयां पिशावर दा गवारनर बनके हरी सिंग नुरुआ जी ने बहुत सारे किलें दा जाल बना देता सी ते कई किलें नमे बनाए गए सी ते कई प्राणें दी मरम्मत कीती ते ज़दो नासर खानू पता लगया कि हरी सिंग नड़ुआ जी ने द्रियाए खेबर ते कबजा कर लया है ता उना ने अपने पुत्तर नो किया कि तू अपना समान बानला है अपा इत्थो चाल देया कि ते हरी सिंग नड़ुआ अपना नुकसान ना कर देवे ते फिर उना दा पुत्तर अपनी मगेतर बाननो दे करे गया जिस नाड़ उस दा नकाह होना सी ते उसने जाके बाननो किया कि चल अपा ए अलाका छट के चलिया क्योंके हरी सिंग नड़ुआ इत्थे पहुंच चुक्या है तो ता पहले ही डर गया है ते होन कथे गई तरी दलेरी कथे गई तरी बहादरी मैं ता तेरे लनाड ब्या क्राउन ली हाँ ही इस कारन कीती सी की तू द्रियाए खैपर दे सारे पठाना बिच्चों बहदर जर्नाल है तो ते ड्रिपों की बहुत बदा निकला ते हो एज़ जड़ ते अड़की की मैं एज़ जर्नाल हूँ देखना जाँनी है ते उन्हे बहुत समझाया की तेरा उथे जाना खतरनाक सावत हो सकता है क्योंके हो अपना दुश्मन है तेरी जान भी जा सकती है ते एज़त भी ते ओ केंदी चाहे जावे चाहे जावे ज़त मैं ओ जरनेल जरूर देखना है जिस्तों तुसीं डर देओ ते आखर कारबान नो उते पहुंच गई ते ओस वक्त हरी सिंग नरुआ जी उते किला त्यार करवा रहे सी ते ओ उना दे एक शोटे जे टेंट दे तंबू बेच पहुंच गई ते हरी सिंग नरुआ जी ने ज़तो रहरा साब दे पाठ तो वाद अपनी आखां खुलियां ता हो उना दे सामने खड़ी सी ते उने पहला सौल पुछा कि तुसीं कौन हो ते हो उना दे जवाब तो बहुत प्रवावित होई ते इस तो वाद उने कहा कि मैं एक प्राण कीता सी कि मैं किसे बहादर दे कर निकाह करना है ते उने कहा और सिखां दे आ जर्नेला मैं चौनिया कि मेरी कुख दे विच्चों तेरे वरगा पुतर जनम लवे ते हरी सिंग नलुआ जी ने अपना जवाब देता उना ने कहा कि वेटा पुतर जिमे मार्जी दा होई अपने खोदा अगे एफ रियाद करया कर कि ओचंगे असूला दा मालक होना चाहिदा उना दा कैना सी की शकल दी कुई ऐमियत नी होन दी बंते दे असूला दी ऐमियत होन दी है ते ओ फिर दोरा कैन दी की तू जर्नैला समझा नहीं मैं चौनिया कि तू मेरे ना नकाह कार लमें ते फिर मेरी कुख बिच्चों तेरा पुतर पैदा होगे ते ओस वक्त हरी सिंग नलुआ जी दा व्या भी हो चुक्या सी ते उनने दो पुतर भी सी ते एकती भी सी ते हरी सिंग नलुआ जी ने कहा कि मैं बहाया हुए हाँ मैं ता इंच सोच भी नी सकता ते तू एक ही सोच के थे आगी ते हो केंदी वे शक थोड़ा पहला व्या होया है पर मैं नू थोड़े तो पुतर चाहिदा तुसी मेरे नल नकाह कर लो ते हरी सिंग नलुआ जी फिर जोश भी चाहे ते अपने कोल पई तलवार नू चक्या ते उननू कहा की ते हरी सिंग नलुआ जी ने कहा की रुख जा तो एदस ते रा नाम की है ते उनने कहा की मेरा नाम है बानो ते फिर उननने अपने कोले पई एक चादर नू चाके उनना दे सरते रख्या ते हाथ जोड के उदे सामने खडा हो गया ते उनना कहा की बानो तू 24 सीना की तेरे कार वेच हरी सिंग नलुए बारगा पुत्तर जनम लवे ते आज तो तू मेरी माता ते हरी सिंग नलुआ ही तेरा पुत्तर ते ओस समय हरी सिंग नलगवाजी दी ओमर ब्यारी साल तो पर सी जिसनू ओना ने अपनी माता बनाया सी ओस बाननों दी ओमर उन्नी भी साल दी सी सो अईदान दे सी साथे सिख कौम दे जरनेल हरी सिंग नलगवाजी ये वीडियो दा अगला पाट थानू आउन आले दो तेन दे विच मिल जावेगा आज मैं बहुत शौक दूँ मुझे वाकई में नहीं लगा था कि अपन जब इतिहास के पन्ने पलटेंगे तो अपने को हरी सिंग नलवाजी जैसे भगवान तुलि इंसान मिलेंगे अपने हिंदू साहित्य में लिखा है न कि अगर सेहत चली गई तो हाँ कुछ गया है अगर धन पैसा चला गया तो कुछ भी नहीं गया हर चीज ठीक हो जाएगे क्योंकि पैसा हाथ का मैल होता है और आता जाता रहता है अगर चरित्र चला गया तो सब कुछ चला गया और वो ही बात है इनका चरित्र इतना स्ट्रॉंग था कि अगर एक 19-20 साल की यंग लड़की इनके पास आई तो उन्होंने उसको बेटी की नजर से देखा और फिर जब उस लड़की ने अपना इंटरेस्ट दिखाया कि मैं चाती हूँ कि मेरा तुम्हारे जैसा बेटा हो मैं चाती हूँ कि तुम मुझसे शादी कर लो तो वो कैरेक्टर के इतने पके थे क्योंकि उनके अल्रेड़ी शादी रखी थी उनके दो बच्चे थे तो उन्होंने बोला मैं तुझे मेरी मा मानता हूँ आज से तो इससे बड़ी बात हो सकती है क्या कुछ मैं आज तो मैं बहुत ही खुश हूँ ये बायोग्रफी जिसने भी मतलब तीन चार लोगों ने मिरको रिक्वेस्ट बेजी थी कि इस पर रियाक्शन करो मैं आप सब के हाथ जोड़ती हूँ यार थांक्यू सो मच मुझे ये व जेंडरी हिस्ट्री है अपन लोगों की इतने जादा शूरवी लोग भारत में हुआ करते थे हम सबको तो बहुत गर्व होना चाहिए अपने मित्स ब्रेक करें बारात को ले करके और शादी में दुल्हे के साथ जो लड़का बढ़ता है उसको ले करके तो ये समच जाओ भाईया सबी लोग शो ओफ के लिए शादिया हो रही है साब बाराते आ रही है बजट लग रहा है पचास पचास लाख रुपय का बारात क्यों है ये तो सीख लो पहले मुझे इंस्ट्राम पर फॉलो करना ना भूले क्योंकि वहां पर मैं भी टृत एंड अवेरनेस ही फ इसके लाईया